Hello friends, good evening and welcome to my my channel. अभी हमने मॉर्निंग में कुछ सेंटीमेंट देखा था, उसके बेस से मार्केट ने बहुत अच्छा रिएक्ट किया है। आपको ऊपर साइड का टारगेट मिला होगा, मैक्सिमम पॉसिबिलिटी हमारी ऊपर जाने की थी और नीचे अगर जाता तो उसके पीछे क्या रीजन था हमने सारी चीज़ें डिटेल में देखी थी। तो अभी देखते हैं क्या सेंटीमेंट्स, किस तरह से इसमें ट्रेडिंग रहने वाली है। और आज वीक का लास्ट ट्रेडिंग डे है तो बहुत ज़्यादा इसमें हम पार्टिसिपेशन के लिए देखेंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा हम पोजीशन लेके जाने की कोशिश नहीं करेंगे। साथ में टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाता है, यहाँ से आप मुझसे जुड़ सकते हैं। इसमें मैं अपने व्यूज़ को पोस्ट करता रहता हूँ। अभी मार्केट की हम सिचुएशन की बात कर लेते हैं फ्रेंड्स। जो आज की ओपनिंग होती है, मार्केट 72,000 के आसपास ओपन होता है और ओपन होने के साथ ही थोड़ा टाइम बिताने के बाद ये जो हमारा टारगेट था ऊपर की तरफ 72,500, उसके बाद में 72,800, ये लेवल्स हमारे लिए थे। 72,500 के आसपास मार्केट जाता है, क्योंकि मैंने इसके लिए एक पेनफुल एरिया बताया था, ये थोड़ा यहाँ पे पेन मिल सकता है इसको। अभी ये इसके लिए सपोर्ट का काम करेगा, ये इसके लिए आपको क्लियर हो जाना चाहिए। जो अभी तक मार्केट के लिए रेजिस्टेंस का काम कर रहा था वो अभी तक इसके लिए अब सपोर्ट का काम करेगा। और इम्पोर्टेंट ये है फ्रेंड्स कि मार्केट को ये दूसरी बार क्रॉस कर रहा है ब्रेकआउट करने के बाद में। फर्स्ट टाइम गया था, फिर ये सेकंड टाइम यहाँ पे जाने की कोशिश किया है। तो हो सकता है अगर यहाँ पे ये ऊपर की तरफ क्लोजिंग करता है, ओवरऑल इसको 72 के ऊपर क्लोज करना चाहिए। अगर 72 के ऊपर क्लोज करता है तो कमिंग वीक में आपको एक स्पाइक ऊपर की तरफ मिल सकती है, लेकिन क्लोजिंग 72 के ऊपर होना चाहिए। अगर 72 के नीचे आ जाता है तो फिर थोड़ा सा यहाँ पे वीकनेस अभी भी बनी हुई है, ऐसा मान के हमें चलना है। फोर आवर सेटअप में अगर फ्रेंड्स हम देखते हैं तो फोर आवर सेटअप में मार्केट ने काफ़ी अच्छी कैंडलस्टिक पैटर्न बनाई है। ओवरऑल इसने दो कैंडल में अप मूव किया, उसके बाद में लगातार ये नीचे की तरफ पाँच बजे के बाद ट्रेड कर रहा है। तो अगर आप यहाँ पे पॉजिटिव साइड जाना चाह रहे हैं तो अभी मार्केट के लिए नई पोजीशन बनाने की कोशिश नहीं करेंगे, क्लोजिंग इसकी होने देते हैं। और 72 के आसपास आपका स्टॉप लॉस डेफिनेटली होना चाहिए। यहाँ पे 72 के नीचे अगर क्लोज करना स्टार्ट करें तो यहाँ पे थोड़ा सा वीकनेस आ जाएगी, ये आपको लिए श्योर रखना है। साथ में इंपॉर्टेंट ये है फ्रेंड, यहाँ पे ये गया था 73 के आसपास पहुँचने की कोशिश कर रहा था, लेकिन उससे पहले ही मार्केट ने डाउन मूव दिखाया ज़बरदस्त है कि एक कैंडल ही बनी थी। अब इससे भी ये नीचे अभी क्लोज करने की कोशिश कर रहा है, तो थोड़ा सा भी यहाँ पे पॉजिटिव सेंटीमेंट बनने की कोशिश नहीं करेंगे हम, वेट एंड वॉच सिचुएशन में रहेंगे कि मार्केट के लिए क्या सेंटीमेंट है, किस तरह से हमें ट्रेडिंग स्ट्रेटजी बनती हुई दिखाई पड़ रही है। और साथ में अगर मार्केट 72 के ऊपर क्लोज करता है तो एक रैली जो चलती आ रही थी उसको ये सस्टेन करेगा, और सस्टेन करने के बाद में आप अगर देखोगे यहाँ से पूरा अक्टूबर मंथ की ट्रेडिंग में कभी भी ये 72 के ऊपर क्लोजिंग नहीं किया है। हिट करने की कोशिश भी इसने किया है तो करंट वीक में ही किया है, एक यहाँ पे गया है और आज गया है, मतलब दो बार इसने इसी वीक में टच करने की कोशिश किया, ऊपर क्रॉस करने की कोशिश किया है। अब यहाँ पे सिचुएशन की अगर बात करते हैं तो पॉजिटिव तभी हम होंगे जैसा कि मैंने आपको बताया 72 के ऊपर।
और फिर उसके बाद में आपके लिए नया स्पाइक ऊपर की तरफ देखने को मिलेगा 73,500, 73,000। ये सारी चीज़ें हम डिटेल में अपनी जो हमारी एनालिसिस रहेगी उसमें हम देखेंगे। लेकिन अभी यहाँ करंट सिचुएशन में मार्केट थोड़ा सा अपसाइड जाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन इसको थोड़ा रेजिस्टेंस फेस होना ऐसा कुछ दिखाई पड़ रहा है। अब डेली टाइम फ्रेम में अगर हम देखने की कोशिश करते हैं तो तीन कैंडल जो बनी है इस वीक में, अगर देखेंगे लास्ट के तीन दिन की ट्रेडिंग अगर बात करते हैं तो तीनों दिन में मार्केट ने कुछ क्लियर मूव यहाँ बनाने की कोशिश नहीं किया है। और यहाँ पे अगर ये करंट में क्लोज ऊपर हो जाता है तो बहुत अच्छा यहाँ पे बेस बनाएगा और फिर ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के लिए भी काम कर सकता है ऊपर ले जाने के लिए इसको। तो हो सकता है आपको नई हाइक आपको 73,500 ऐसा कुछ देखने को मिले। लेकिन ये हम देख के अभी आज हम पोजीशन बना के नहीं ले जाएंगे यहाँ से। फिलहाल मार्केट अगर 72 के ऊपर क्लोज करता है तो हम पॉजिटिव रहेंगे, करंट सिचुएशन के ऊपर चलेंगे। और नई पोजीशन के लिए भी फिलहाल के लिए मैंने नहीं देख रहा हूँ क्योंकि मार्केट है, चांसेज है ऊपर जाने के, लेकिन अभी क्लियर नहीं कर रहा है। तो देखते हैं क्या सेंटीमेंट रहता है फ्रेंड्स। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीकली सेंटीमेंट्स की जो मैं आपके लिए वीडियो पोस्ट करूंगा डेफिनेटली देखिएगा, वहाँ आपको डिटेल लर्निंग मिलती है। Thank you friends.